नमस्कार बच्चों, सबको राम राम आपकी अनु मैम की तरफ से, and a good wishes to keep yourself healthy because board exam है ना, तो एक जो बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो रखा था कि मैम एट लास्ट मोमेंट पूरे साल पढ़ाई नहीं की है, एट लास्ट मोमेंट कुछ ऐसा बता दीजिए कि लास्ट मोमेंट पे रिवाइज करके पढ़ के अच्छे मार्क्स लाए जा सके। तो मैथ्स के लिए हम वही लेकर आए हैं, कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो भी है चैप्टर से वो लेकर आए हम कि वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या क्या है, किस चैप्टर से कितना पढ़ लेंगे और किस पे प्रैक्टिस कर लेंगे तो चीज़ें हो जाएगा। क्योंकि अभी भी आपके पास नाइन्थ ऑफ मार्च को आपका मैथ्स का एग्जाम है, अभी भी हमारे पास एक महीने तो है, एक महीने से कम नहीं है, एक महीने हमारे पास तो कम से कम है ही, तो उसको गंवाना क्यों है, अच्छे से यूटिलाइज क्यों ना किया जाए। और अच्छे जगह आए हैं अभी आप, सही जगह सही प्लेटफॉर्म पे आए हैं, तो देखते हैं क्या क्या है। और हम ये कभी नहीं बोलेंगे कि मैथ्स में सारे चैप्टर सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं होते, होते सब इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा है कि मैथ्स में जो चैप्टर्स होते हैं ना एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, तो हमेशा ये ध्यान रखना है कि मैथ्स में सब कुछ आप टाइम पे कवर कर ले, लेकिन अभी जो लेट हो गया है सो हो गया है, उसके लिए कुछ तो किया जा सकता है। देखते हैं क्या करते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं सारे चैप्टर से टू गेट गुड मार्क्स। अच्छा ये मार्क्स रह गया हमारा, to get good marks last time revision क्या कर सकते हैं, ठीक है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले तो एग्जाम का पैटर्न हमें पता होना चाहिए कि पैटर्न क्या होता है। पैटर्न क्या होता है, जो 80 मार्क्स के मार्क्स होते हैं cbse बोर्ड में, 80 मार्क्स के होते हैं और 20 मार्क्स आपका इंटरनल असेसमेंट होता है जो आपको स्कूल देता है, ठीक है। अब बात करते हैं section A, section B, section C, section D. देखिए कितने A, A section, B section, C section, D section और ई सेक्शन। ए जो होता है आपका एमसीक्यू होता है जिसमें 18 क्वेश्चन एमसीक्यू होता है और जो दो होता है वो क्या होता है, असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन होता है। इस पर हम पहले भी थोड़ा डिस्कस कर चुके हैं, पर हाँ इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने से पहले थोड़ा सा और डिस्कस कर लेंगे। अब बात करते हैं क्या, जो बी आपका जो सेक्शन होता है ये फाइव वेरी शॉर्ट आंसर होते हैं, वेरी शॉर्ट आंसर्स होते हैं जिनके मार्क्स दो नंबर के होते हैं और एमसीक्यू एक नंबर का होता है, ठीक है। अब जो होता है हमारा जो सी सेक्शन होता है ये क्या कंटेन करता है आपका, ये शॉर्ट आंसर कंटेन करता है और कितने मार्क्स का होता है, ये तीन मार्क्स का होता है, तीन मार्क्स का होता है, याद रखिएगा। और सेक्शन डी जो होता है ये लॉन्ग आंसर कंटेन करता है और ये पांच मार्क्स का होता है, सबसे इंपॉर्टेंट है, पांच मार्क्स का चारों क्वेश्चन कीजिए, बीस मार्क्स लेके जाइए। और सेक्शन ई क्या होता है बच्चा, सेक्शन ई जो होता है वो चार मार्क्स का होता है, केस स्टडी बेस होता है ये। जैसे केस मतलब क्या, मिल के कोई प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं, इसमें हर तीन होते हैं, एक में चार चार क्वेश्चन होते हैं। अब बात करते हैं मैम ये तो पैटर्न है जो cbse ने बना रखा है, इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आ जाइए मैम फटाफट, हमारे पास इतना वक्त नहीं जो गवा सके। अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है हमारे पास, हमारे कितने चैप्टर्स हैं, relation and function, रेड लेकर आएँगे, खून। देखिए क्या है, रिलेशन एंड फंक्शन जो आठ मार्क्स के आने वाले हैं। रिलेशन एंड फंक्शन में दो चैप्टर्स हैं, कौन कौन से? एक रिलेशन एंड फंक्शन है और दूसरा क्या हमारे पास इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है बच्चा, ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ये भी चार चार मार्क्स के दोनों से आते हैं, ठीक है। मतलब एक अकेला रिलेशन एंड फंक्शन जो है वो आठ मार्क्स का लेकर आता है, ठीक है। दूसरा बात करते हैं एल्जेब्रा। एल्जेब्रा में आपके मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट होते हैं। मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट जो मिल के आते हैं वो दस नंबर के आते हैं और ये बहुत इजी चैप्टर होता है, बहुत ही इजी। मतलब कि आपने इसको पढ़ लिया तो दस नंबर कहीं भी नहीं गए हैं, कहीं भी नहीं गए हैं, ठीक है। अब आते हैं कैलकुलस में आपके पाँच चैप्टर्स होते हैं और ये कैलकुलस अकेले ताकतवर होता है भाई, पैंतीस नंबर अकेले कैलकुलस ही आपको सिर्फ पासिंग मार्क्स दिला सकता है, पैंतीस नंबर दिला सकता है सिर्फ कैलकुलस ही, लेकिन सिर्फ पासिंग मार्क्स नहीं लाना है, because twelfth का रिजल्ट लेके अगर पैंतीस परसेंट लेके कहीं घूमेंगे तो कुछ नहीं होगा, आप कहीं पे ऐसे रिजल्ट दिखा भी नहीं पाएँगे। तो सिर्फ कैलकुलस पे फोकस नहीं करना, बट हाँ कैलकुलस अकेले पैंतीस मार्क्स का आता है हमारे बोर्ड में। अब बात करते हैं वेक्टर एंड थ्री डी, ये मेरे फेवरेट चैप्टर्स हैं, पता नहीं क्यों इनसे मेरा अलग ही लगाव है, मुझे बहुत पसंद है ये चैप्टर, because ये चैप्टर ऐसा चैप्टर होता है कोई भी बुक उठा लीजिए टॉपिक will be same, हर जगह सेम ही रहने वाला है। इसी वजह से मुझे बहुत पसंद है। और इसके कुछ ना स्पेसिफिक पैटर्न्स होते हैं, स्पेसिफिक टाइप ऑफ क्वेश्चन होते हैं, वही क्वेश्चन बार बार रिपीटेड होते हैं, ठीक है। ये आपके चौदह मार्क्स के आने वाले हैं, जिसमें आपका वेक्टर होगा और थ्री डी होने वाला है। अब बात करते हैं लीनियर प्रोग्रामिंग, जो बहुत ही इजी होता है, कुछ होता भी नहीं है, ये शायद टेंथ या नाइन्थ में भी है, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा है। ये पांच मार्क्स का होता है, इसमें लॉन्ग आंसर पूछता है, ठीक है। अब एक बात हो गया प्रोबेबिलिटी, ये भी चैप्टर मुझे बहुत पसंद है, थोड़ा माइंड गेम होता है इसमें, दिमाग लगाने वाली बात होती है, ठीक है। ये अकेले आठ मार्क्स का आ रहा है, अकेला चैप्टर आठ मार्क्स का। अब मैम ये तो चैप्टर्स कितने मार्क्स के आ रहे हैं आपने ये बता दिया, अब टॉपिक पे चले जल्दी से, टॉपिक कौन कौन से पढ़ने हैं आपको, लास्ट मोमेंट पे रिवीजन क्या करना है आपको, देखिए आइए फटाफट आ जाइए। Relation and function, relation and जब भी रिलेशन पढ़ेंगे तो रिलेशन में ना तीन टाइप्स के रिलेशन होते हैं, कौन कौन से, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव। और जब कोई रिलेशन ये तीनों फॉर्म कर जाता है तो उसे बोलते हैं इक्विवेलेंस। तो हमें बस ये पढ़ना है, इक्विवेलेंस रिलेशन। क्वेश्चन देगा सीधे पूछ देगा कि prove that relation should be, relation is equivalence और नॉट, या फिर रिलेशन रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक या ट्रांजिटिव है या नहीं है। टाइप्स ऑफ फंक्शन पढ़ लीजिए, क्या है वो भी, वन वन और and onto, one one and onto, या सीधे सीधे पूछ लेगा क्वेश्चन देके कि बताइए फंक्शन बाइजेक्टिव है या नहीं है। ये बस दो ही टॉपिक इसमें इंपॉर्टेंट है और बहुत ईजी है ये।
सेकंड चीज inverse trigonometric function. Inverse trigonometric function में प्रिंसिपल वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसके लिए आपको डोमेन रेंज और ग्राफ का थोड़ा आइडिया होना जरूरी है। डोमेन रेंज और ग्राफ का थोड़ा आइडिया होना जरूरी है। इसको जल्द से जल्द खत्म कीजिए, जहां से भी खत्म कर सकते हैं। और बाय सब्स्टिट्यूशन, जब भी आप trigonometry, inverse trigonometry question solve करेंगे ना, उसमें ना डायरेक्ट कुछ पुट करके सॉल्यूशन होता है, जिसको बोलते हैं क्या, सब्स्टिट्यूशन मेथड बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस पे क्वेश्चन फंसता ही फंसता है बच्चों, जरूर फंसेगा, ठीक है। अब आते हैं क्या नेक्स्ट टॉपिक पे अपने। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या हमारा देखते हैं, एल्जेब्रा। एल्जेब्रा में है मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट। जब भी हम मैट्रिक्स की बात करेंगे तो मैट्रिक्स का ऑर्डर और एलिमेंट निकालने आना चाहिए, इसी पर डिपेंड करता है मैट्रिक्स। मैट्रिक्स का ऑर्डर और एलिमेंट निकालना सीख लेंगे वो तो तुरंत सीख लेंगे हम। दूसरा क्या है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस आना बहुत जरूरी है। मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस आना बहुत जरूरी है, इसे हम कवर करेंगे। उसके बाद क्या है, transpose of matrix. Transpose of matrix नहीं पढ़ेंगे ना तो सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक कैसे होगा, तो ये तीनों एक साथ ही पढ़ लेंगे, खत्म कर लेंगे, ठीक है। ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स में वैसे भी कुछ है नहीं, तो मैट्रिक्स के ये तीन टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसे खत्म करेंगे। नेक्स्ट क्या है, और इस पे बेस्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जितने टॉपिक्स बताए ना बच्चे, उनके आपको नोट्स बनाने हैं, नोट्स के साथ साथ उन पे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना इन एक डेढ़ महीने में। अब आते हैं डिटर्मिनेंट में, ठीक है मैम, इसमें एडजॉइंट पढ़ा लेते हैं। एडजॉइंट फटाफट पढ़िए और उसके साथ इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स निकालना सीख लीजिए। एडजॉइंट पढ़ेंगे और इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स निकालना सीख लेंगे। और जो सेकंड टॉपिक है वो solution of systems equation. System equation का सॉल्यूशन कैसे फाइंड करते हैं ये निकालना सीखेंगे। डिटर्मिनेंट में बस आपको ये दो टॉपिक ही पढ़ना है और इन पे क्या करना है, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहना है फटाफट। लास्ट क्या है आपका, ला, लास्ट सॉरी लास्ट कह रहे हैं कैलकुलस, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, 35 मार्क्स के हैं, ठीक है। 35 मार्क्स लाने वाला है तो थोड़ा इस पे मेहनत करना पड़ेगा। देखते हैं क्या क्या है। जो पहला है कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, ठीक है। कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी जो है, check continuity and find missing variable. पहले देगा कि इस पॉइंट पे कंटिन्यूटी चेक कीजिए या डिफरेंशिएबिलिटी चेक कीजिए, और ब-, या फिर दूसरा क्वेश्चन दे सकता है क्या कि एक मिसिंग टर्म ए के ऐसे दे देगा, बोलेगा कुछ मिसिंग वेरिएबल की वैल्यू बताइए, ठीक है। दूसरा क्या है, parametric form and logarithmic form. Logarithmic parametric form निकालना सीखेंगे और लॉगरिथमिक कैसे फंक्शन सॉल्व होगा, मतलब कैसे उसका निकालेंगे हम, फंक्शन की बात कर रहे हैं, कैसे हम उसका सॉल्व करेंगे, कैसे देखेंगे, ये पढ़ना आपको आना बहुत जरूरी है। थर्ड क्या है, second order derivative. Second order derivative पे जो जितने भी प्रूफ बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, वो देखना है, उसको प्रैक्टिस करना है, जैसे भी प्रैक्टिस किया जा सके। क्वेश्चन उठाइए प्रैक्टिस कीजिए, क्वेश्चन उठाइए प्रैक्टिस कीजिए, टॉपिक्स पढ़िए, टॉपिक्स का थोड़ा सा कंटेंट पढ़िए, क्या क्या उसके अंदर है, क्वेश्चन प्रैक्टिस, क्वेश्चन प्रैक्टिस, क्योंकि थियरी तो लिखने के लिए आने वाला है नहीं, क्वेश्चन ही आने वाले हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट। तो थियरी पे थियरी पढ़िए, समझिए और क्वेश्चन प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए जहां से मिल रहा है।
एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा। इंपॉर्टेंट क्या मतलब, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं, बहुत ही ईजी होते हैं। Rate, rate of change of quantity, ये एक है, ठीक है। इसके क्वेश्चन प्रैक्टिस कर जाइए उठा के। एक टॉपिक पर अगर आपने पंद्रह पंद्रह बीस बीस क्वेश्चन भी सॉल्व, अ, प्रैक्टिस कर लिए ना, तो आराम से आप थ-, थर्टी डेज में ना आराम से चीज़ें सॉल्व कर सकते हैं, आराम से गुड स्कोर कर सकते हैं मैथ्स, मैथमेटिक्स में। इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग इंटरवल, ये जरूर पढ़िए, इस पे क्वेश्चन आता ही आता है बच्चों, ठीक है। इस पे प्रैक्टिस कीजिए। मैक्सिमा मिनिमा, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग पढ़िए, उसके बाद मैक्सिमा मिनिमा पढ़िए और उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। अब बात करते हैं इंटीग्रल्स। इंटीग्रल्स ये होता है क्या, सब्स्टिट्यूशन मेथड, दूसरा होता है बाई पार्ट, तीसरा होता है पार्शियल फ्रैक्शन। पार्शियल फ्रैक्शन में कुछ टाइप्स है क्वेश्चन के, आप उन्हें सॉल्व कर जाइए, उन पे प्रैक्टिस कर जाइए, हर टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर जाइए, दस दस क्वेश्चन, दस दस क्वेश्चन उठाइए, प्रैक्टिस कर जाइए। आप सोचिए दिमाग में नहीं एकदम रट जाएगा ये चीज़ कि हाँ इस, इस टाइप के क्वेश्चन है, इसको ऐसे सॉल्व करना है। बस प्रैक्टिस, मैथ्स में जितनी अच्छी प्रैक्टिस है हर टॉपिक पे, आप मार्क्स अच्छा गेन करेंगे। आपको बस इतने टॉपिक्स पे ही रिवीजन करना है, ध्यान देना है, प्रैक्टिस करना है। पढ़ना वैसे सब है हाँ, लेकिन ये लास्ट मोमेंट की बात बताई जा रही है, सीरियस मत हो जाइएगा कि मैम ने बस इतना बोला यही पढ़ के चले जाएँगे और फोड़ के आ जाएँगे मार्क्स, ऐसा कुछ नहीं है। पढ़ना तो सभी है, लेकिन ये लास्ट मोमेंट का जो रिवीजन है ना, इस पे प्रैक्टिस अच्छे से होना चाहिए, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस क्वेश्चन होने चाहिए, इस पे क्वेश्चन की प्रैक्टिस होनी चाहिए। लास्ट है property of definite integral. Definite integral important है, जैसे एन डेफिनेट इंपॉर्टेंट है उस तरह डेफिनेट इंटीग्रल भी इंपॉर्टेंट है। इस पे जो प्रॉपर्टी, जितनी प्रॉपर्टीज है उनके, उन पे बेस जितने भी क्वेश्चन है, जितनी भी प्रॉपर्टी उन पे अगर पांच पांच क्वेश्चन भी आपने सॉल्व कर दिया ना तो दिमाग में आ जाएगा सीधे, ठीक है। अब क्या है एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल, इसमें क्या है, इसमें एरिया निकालते हैं, area under the curve, area between the curve. Under the curve मतलब एक्सिस के बीच में कोई कर्व बना देगा, उसके पूछेगा बताइए एरिया क्या है, या फिर दो कर्व दे देगा उनके बीच का एरिया पूछेगा। दो तरह के क्वेश्चन है, फटाफट सॉल्व कर जाइए, प्रैक्टिस कर जाइए जैसे भी कर सकते हैं, ठीक है। और हाँ जैसे भी कर सकते हैं, मैम बोल के निकल जा रही है, ठीक है। आप ये तो बताइए हम करेंगे कैसे इसको, जल्दी जल्दी इन टॉपिक्स को खत्म कैसे करेंगे, अभी आएँगे उस पर, थोड़ा वेट करते हैं, अभी आएँगे उस पर। डिफरेंशियल इक्वेशन बच्चा हमारा जो है, ये जो हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसमें ऑर्डर एंड डिग्री, एक एक नंबर का क्वेश्चन पूछता है, डिफरेंशियल इक्वेशन दे देगा और पूछेगा कि ऑर्डर क्या है, डिग्री क्या है, ऐसे क्वेश्चन पूछता है। ये बहुत ईजी है। इसके बाद इसके कुछ मेथड्स हैं, वो तीन मेथड्स आपको पढ़ लेने हैं, उन पे तीन मेथड्स पे आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेने हैं, सॉल्व करके अच्छे से देख लेने हैं। पहला मेथड वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, दूसरा मेथड, दूसरा होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन, तीसरा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। इनसे क्वेश्चन आने ही वाले हैं, ये तो गारंटीड लिख के देते हैं हम, आने ही वाले हैं क्वेश्चन, ठीक है।
अब ये हमारे कैलकुलस का जो पांच चैप्टर था, जो बहुत डर बना कर रखा था थर्टी फाइव मार्क्स का, ये ऐसे दूर होने वाले इन टॉपिक्स को कवर करेंगे और इन टॉपिक्स पे क्वेश्चन जो है सॉल्व करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। ऐसे होने वाला है, वरना हजार यूट्यूब वाले हैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक दे देंगे, आपने हजार यूट्यूब से इंपॉर्टेंट टॉपिक तो देख लिए, आपने हजार जगह जाके जो देखने में जो टाइम वेस्ट किया है, उससे अच्छा था कि आप एक उठाते, ठीक है, साइंस अड्डा को आपने देखा और आप उसी के थ्रू हजार क्वेश्चन सॉल्व कर जाते, हजार वीडियो देखने की जगह आप एक वीडियो देख के हजार क्वेश्चन प्रैक्टिस कर जाते, तो सोचिए मैथ्स कहाँ से कहाँ पहुंच जाता है, डर खत्म हो जाता, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट, वो क्या है, वेक्टर। मेरा मेरा favourite chapter vector and three D, मुझे बहुत पसंद है पर्सनली। आपको इस पे दो पढ़ना है, स्केलर प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट। जब भी आप स्केलर प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट पढ़ते हैं, उनके पहले थोड़े थोड़े कीवर्ड्स होते हैं। पैरेलल, पैरेललिज्म क्या होता है, परपेंडिकुलरिटी क्या होता है, ठीक है, प्रोजेक्शन क्या होता है, ये छोटे छोटे कीवर्ड्स हैं, इनको भी जरूर पढ़ना है, वरना समझ ही नहीं आएगा। ये तो थोड़े थोड़े टाइम लगते हैं, थोड़े थोड़े हैं, इनको पढ़ के खत्म कर देना। ये वेक्टर है, वेक्टर की खूबसूरती यही है, बहुत ही प्यारा चैप्टर है, इनको खत्म कीजिए। थ्री डी जो है, थ्री डी में direction cosines and direction ratio कहीं से भी है, ये दोनों एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, बहुत इजी है, ठीक है। और equation of line in different form, ठीक है, इक्वेशन ऑफ लाइन पढ़ेंगे अलग अलग फॉर्म्स में, जो भी फॉर्म्स हैं उनको पढ़ के खत्म करेंगे। और angle between lines, angle between lines निकाल के, मतलब कैसे निकालते हैं ये पढ़ेंगे, और इन पे, इन पांचों पे मिक्स क्वेश्चन सॉल्व करके देखेंगे, या फिर अलग-अलग भी आप प्रैक्टिस करके देख सकते हैं, ठीक है। बस क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहना है बच्चों। अगर आपने, आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिल गए ना, इन पे आपको एटलीस्ट पंद्रह पंद्रह बीस बीस क्वेश्चन सॉल्व करके देखना है। आपके दिमाग में ये टॉपिक्स अब रट जाने चाहिए कि हाँ ये ये टॉपिक हमको इस चैप्टर से पढ़ना है, तेरह चैप्टर्स में से, और इन पे क्वेश्चन बीस बीस पंद्रह पंद्रह आपको सॉल्व करके देखना है, प्रैक्टिस करके देखना है। अब लीनियर प्रोग्रामिंग, इस पे या तो बाउंडेड रीजन का पूछेगा या तो अनबाउंडेड का पूछेगा, पांच मार्क्स का क्वेश्चन आना ही आना है। तो ये बहुत ईजी होता है, एक बार में आप आधे घंटे एक घंटे में आप इसको खत्म करके हटा सकते हैं, ठीक है। प्रोबेबिलिटी, अगर आपने बाउंडेड और अनबाउंडेड अगर आपने पांच पांच क्वेश्चन भी सॉल्व कर दिया है, दो दो तीन तीन भी सॉल्व कर दिया, दिमाग में इसका पूरा वो प्रोसेस आ जाता है कि हाँ कैसे क्या होने वाला है। प्रोबेबिलिटी, कंडीशनल और प्रोबेबिलिटी और इंडिपेंडेंट इवेंट, ठीक है, ये दोनों साथ में मिला के पूछेगा या अलग अलग भी पूछ सकता है कभी साथ में, लेकिन यूजुअली साथ में मिला के पूछेगा, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट मैंने यहाँ पे मार्क किया हुआ है बेस थियरम, ठीक है। केस स्टडी इससे आता है, प्रोबेबिलिटी से case case based study question आता ही आता है, आज आ भी सकता है, कभी कभी किस्मत हुआ नहीं आएगा पर आ सकता है। लेकिन अगर केस बेस्ड नहीं आया ना तो इनडायरेक्ट तो जरूर ही आएगा, इंडिपेंडेंट सॉरी इंडिपेंडेंट तो क्वेश्चन जरूर ही आने वाला है, तो आप बेस थियरम पढ़िए। रैंडम वेरिएबल इसलिए बताया गया है, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, सैंपल्स पेपर में देखने को मिल रहा है तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, शायद लास्ट ईयर पेपर में भी था ये, तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है।
ठीक है, अब बात करते हैं कि मैम आपने इंपॉर्टेंट टॉपिक तो बता दिया, अब तो हम कर ही लेंगे। भाई करेंगे कैसे? एक सोर्स चाहिए ना आपको, तो वो सोर्स हम आपके लिए लेकर तो आए। संकल्प 2.0 बैच कौन ज्वाइन करेगा? आप ज्वाइन करेंगे तभी तो आपको ये जो बल्क में चीजें इधर मिल रही हैं उधर मिल रही हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं आप लोग, वो आपको एक जगह मिलेंगी, सफिशियंट मिलेंगी। उतना ही पढ़ के आप 95 लेकर आ सकते हैं। आपको चैप्टर्स मिल रहे हैं, चैप्टर्स के छोटे-छोटे नोट्स मिल रहे हैं, सॉल्यूशन मिल रहे हैं, आपको क्वेश्चंस मिल रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। और क्या चाहिए? 50 जगह जाना ही क्यों है? तो आज ही Sankalp 2.0 बैच, 2.0 बैच ज्वाइन करिए, ठीक है। Thank you so much.